जय हिंद साथियों, आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश करंट अफेयर। इस वीडियो में साथियों 50 क्वेश्चन लिए हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये 2024 का है करंट अफेयर, ठीक है। एक दो क्वेश्चन आपके 2023 के भी मिलेंगे जो इम्पोर्टेंट है। आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश के किस शहर में मंदिरों का संग्रहालय, क्या है, मंदिरों का संग्रहालय बनाने का प्रस्ताव मंजूर प्रदान की गई है। तो कहां पर, कहां पर? अयोध्या में मंदिरों का संग्रहालय बनाया जाएगा। कौन बनाएगा? तो टाटा सन्स द्वारा 750 करोड़ रुपए के लागत के द्वारा बनाया जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है साथियों, इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि भारत का सबसे बड़ा प्लास्टिक कचड़े से ईंधन बनाने का प्लांट कहां पर बनाया जाएगा? तो आपके अयोध्या में। कहां पर? अयोध्या में। प्लास्टिक कचड़े से क्या बना रहा है? ईंधन बनाया जाएगा। कहां पर? अयोध्या में। अयोध्या में ईंधन की बहुत जरूरत पड़ेगी बाबू, इसलिए ठीक है, कह सकते हैं। आगे है क्वेश्चन नंबर 3, देश का पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो सहारनपुर में। कहां पर? सहारनपुर में। क्या है पहला टेलीकॉम सेंटर? क्या है पहला टेलीकॉम सेंटर? टेलीकॉम, तो टेलीकॉम क्या करता है? सहारा देता है आदमी को, ठीक है, तो सहारनपुर में स्थापित किया जाएगा। आगे है कचरे से कोयला बनाने वाला देश का पहला संयंत्र किस शहर में बनाया जा रहा है? तो आपके वाराणसी में। कहां पर? वाराणसी में। क्या है? कोयला। कचड़े से कोयला कहां पर? वाराणसी में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। जब कहेगा कचड़े से कोयला तो वाराणसी, जब कहेगा कि कचड़े, प्लास्टिक कचड़े से ईंधन तो आपका अयोध्या, ठीक है। आगे है भारत का सबसे बड़ा प्लास्टिक कचड़े से ईंधन कहां पर प्लांट बनाया जा रहा है? तो अयोध्या में, ठीक है, बता दिए अभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं साथियों, 6 नंबर कहता है कि उत्तर प्रदेश पुलिस का नया एथम सॉन्ग किस गीतकार ने लिखा है? तो किसने लिखा है? रितेश रजवाड़ा ने लिखा। किसने? रितेश रजवाड़ा, जो कि सुल्तानपुर के हैं बाबू। इस गीत को आवाज दी है कुंवर अशिष्ट ने, ठीक है, अंशिष्ट ने दिया है इसको आवाज। आगे है क्वेश्चन नंबर 7, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा उत्तर प्रदेश के किन दो शहरों के बीच पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर, क्या है अंतर जिला हेलीकॉप्टर जिसे बोलते हैं इंट्रा डिस्ट्रिक्ट ट्रक हेलीकॉप्टर सेवा शुरू की गई है? तो आगरा और मथुरा के बीच। किसके? आगरा और मथुरा के बीच शुरू की गई है। क्वेश्चन नंबर 8 है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लो बाबू, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, 2024 का है। उत्तर प्रदेश की अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप UFC जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। क्या है? यह पहली भारतीय महिला है कौन? Pooja Tomar. Very very most important है, पूजा तोमर का नाम पता होना चाहिए। ठीक है, इनका संबंध किस जिले से है? तो Muzaffarnagar. Very very most important question है। ब्राजील की रेयान ड्रास सेंटोस को हराकर इस चैंपियनशिप में आयोजन कहां पर हुआ था? अमेरिका में 9 जून 2024 को। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, यह भी क्वेश्चन वीआईपी लिख लो बाबू, यह भी इंपॉर्टेंट है। अन्नू रानी क्या है? अन्नू रानी उन्नीसवें एशियाई खेल 2023 में महिला की भाला फेंक, क्या है? भाला फेंक से संबंध है अन्नू रानी का। क्वेश्चन पूछेगा, बताना पड़ेगा आपको। ठीक है, भाला फेंक में जो कि बासठ पॉइंट नाइन मीटर फेंकी, कितना? बासठ पॉइंट नाइन टू मीटर में स्वर्ण पदक जीता है। क्या जीता है? स्वर्ण पदक। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। जीतने वाली भारत की पहली, पहली भारतीय महिला बनी है। क्या बनी है? पहली भारतीय महिला बनी है। इनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो मेरठ जिले से है। कहाँ से है? मेरठ जिले से। उन्नीसवें एशियाई खेल 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ था? हांगझो चीन में हुआ था साथियों। कहाँ पर? हांगझो चीन में हुआ था। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ लीजिएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला है, उत्तर प्रदेश के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो कितने हैं? 12 हैं। कितने व्यक्ति हैं? 12 हैं। कौन कौन है? अखिल अहमद कला के क्षेत्र में दिया गया है। राधे श्याम को, राधे श्याम पारिक को मेडिकल के क्षेत्र में दिया गया है। असीम बनो को कला क्षेत्र में दिया गया है। नवजीवन रस्तोगी को साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है। ये साहित्य वाला वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, Ramchetan Chaudhary science and engineering के क्षेत्र में दिया गया है। आगे है गोदावरी सिंह कला को क्षेत्र में दिया गया है। आर के धीमना मेडिकल के क्षेत्र में, उर्मिला श्रीवास्तव को कला के क्षेत्र में, ठीक है, राज राम जैन को साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है। Very very most important. Baburam को कला के क्षेत्र में, गौरव खन्ना को खेल के क्षेत्र में, ये भी इंपॉर्टेंट। सुरेंद्र मोहन मिश्रा को कला के क्षेत्र में। तो 12 का नाम हल्का हल्का आप याद कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। ठीक है, क्योंकि साथियों आपका एग्जाम होने वाला है 10 शिफ्ट में। 10 शिफ्ट में मतलब होता है कि किस कोई भी किसमें एग्जाम में क्या आएगा किसी को कुछ पता है नहीं। आगे है उत्तर प्रदेश सरकार किस कार्यक्रम के तहत स्कूल छोड़ने वाले छात्रों को वापस स्कूल में लाने का अभियान चला रही है? तो शारदा कार्यक्रम। क्या है? शारदा कार्यक्रम के तहत। ठीक है, आगे है उत्तर प्रदेश सरकार ने किस योजना के तहत मेधावी छात्र को हर महीने सम्मानित करेगी? तो मेधावी छात्र पुरस्कार योजना के तहत। ठीक है, ये दोनों बात सिंपल है, समझ में आ गई होगी। आगे है क्वेश्चन नंबर साथियों, ये है आपका 13 नंबर।
तेरह नंबर, हाँ ठीक है, तेरह नंबर क्या है? उत्तर प्रदेश के स्कूल में अब किस वंश के शासकों का इतिहास नहीं पढ़ना पड़ेगा? तो मुगल काल के, ठीक है, कहा गया है, लेकिन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है तो पढ़ना ही पड़ेगा बाबू। क्वेश्चन नंबर चौदह साथियों क्या कहता है, किस राज्य के जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह, क्या है, सुधार गृह कर दिया गया है? तो आपके उत्तर प्रदेश, किसके? उत्तर प्रदेश का नाम है। जेलों का नाम क्या है? सुधार गृह, उसमें सुधार हो गया आपका, ठीक है। आगे है उन्नीसवें एशियाई खेल 2023 में पारुल चौधरी, क्या है, पारुल चौधरी का संबंध कहाँ से है? मेरठ से है, ठीक है। महिलाओं में तो 5000 मीटर दौड़ स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है, गोल्ड मेडल, ठीक है, गोल्ड मेडल। अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर क्या कहता है साथियों, अंतर्राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप प्रतियोगिता 2024 में दिव्यांग बैडमिंटन खिलाड़ी क्या नाम है? स्वाति सिंह, क्या है, स्वाति सिंह ने दो कांस्य पदक जीतने जीता है। उनका संबंध किस जिले से है? तो जालौन से। किसका, स्वाति सिंह का संबंध किससे है? तो जालौन से है, ठीक है। योजना कहाँ पर हुआ था? तो युगांडा, दक्षिण अफ्रीका में हुआ था, एक से सात जुलाई के बीच। आगे है वाराणसी में हस्तशिल्प और हस्तकरघा उद्योग उत्पादों को प्रदर्शित करने के लिए किस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? तो धरोहर काशी, क्या है, धरोहर काशी, ठीक है, तेरह से चौदह अप्रैल के बीच किया गया था। क्या है, धरोहर काशी। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या कहता है साथियों, उत्तर प्रदेश में अपने कलेक्टर की ई ऑफिस, क्या है, अपने कलेक्टर की ई ऑफिस शुरू करने वाला पहला जिला कौन बना है? तो कन्नौज बना है। क्या बना है? कन्नौज बना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है, अंतर्राष्ट्रीय प्रोजेक्ट मेटलीप के लिए निम्नलिखित में से किस लाइब्रेरी का चयन किया गया है? तो राजकीय पब्लिक लाइब्रेरी प्रयागराज। क्या है? राजकीय लाइब्रेरी प्रयागराज। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कहता है साथियों, हैदराबाद और दिल्ली के एरोसिटीज के तर्ज पर, इसी के तर्ज पर है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में एरोसिटीज का निर्माण किया जा रहा है? तो आपके लखनऊ में। कहाँ पर? लखनऊ में किया जा रहा है। आगे है, नाबालिगों के कारण होने वाली सड़क दुर्घटना पर अंकुश लगाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने गाड़ी चलाने की अनुमति देने वाले परिजनों, क्या है, अनुमति देने वाले परिजनों पर कितनी सजा और जुर्माना लगाने का घोषणा की गई है? तो तीन वर्ष और पच्चीस हजार रुपये, ठीक है, तीन वर्ष या पच्चीस हजार रुपये देना पड़ेगा परिजन को। आगे कहता है क्वेश्चन, हाल ही में आम महोत्सव 2024 का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ है? तो लखनऊ का आम फेमस है भैया, तो लखनऊ में हुआ है, ठीक है। उद्घाटन कौन थे? सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। उत्तर प्रदेश का राजकीय फल क्या है? तो आम है।
आगे है उत्तर प्रदेश के मैंगो पार्क का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है? तो मैंगो पार्क का निर्माण जो है आपके लखनऊ में किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन, देश के पहले कन्या सैनिक स्कूल क्या है? कन्या सैनिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो वृंदावन के मथुरा में, ठीक है, मथुरा के वृंदावन में, ठीक है, आपके वृंदावन में। हाल ही में राज्य में बहु खतरे परिदृश्यों से निपटने के लिए प्रयास के तहत, ठीक है, आपदा पूर्व चेतावनी केंद्र राहत वाणी केंद्र क्या है? केंद्र राहत वाणी केंद्र आरवीसी का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो आपके लखनऊ में, ठीक है, कहाँ पर? लखनऊ में किया गया है। चलो अगला क्वेश्चन क्या है? उत्तर प्रदेश के किस जिले में मिशन शक्ति के चौथे चरण का शुभारंभ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने किया है? कहाँ पर? तो लखनऊ में किया है मिशन शक्ति का चौथा चरण, ठीक है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस जिले में प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे, क्या है मिशन शक्ति कैफे कहाँ पर खोला जाएगा? तो गोंडा में, ठीक है, मिशन शक्ति कैफे गोंडा में। बता दिए थे कि कैफे शक्ति क्या होता है, शक्ति किसमें होती है? तो गुड़ में होती है। उत्तर प्रदेश का सरकार ने कितने नगर निगम में दीदी कैफे खोलने का निर्णय लिया है? तो आपके सत्रह, कितने हैं? सत्रह नगर निगम में दीदी कैफे खोले जाएंगे। नगर निगम की संख्या कितनी है आप कमेंट में बताइएगा। आगे है इलाहाबाद हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो न्यायमूर्ति अरुण भंसाली। क्या है? अरुण भंसाली ये है इलाहाबाद के नए मुख्य न्यायाधीश। उत्तर प्रदेश सरकार ने खुदकुशी रोकने के लिए किस सोशल मीडिया कंपनी के साथ समझौता किया है? तो आपके Facebook. Very very most important question पूछेगा एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, हाल ही में उत्तर प्रदेश ने एथेनॉल उत्पादन को बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो Denmark. Very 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 most VIP question. क्या है? एथेनॉल उत्पादन के बढ़ावा के लिए किसके साथ किया है? तो डेनमार्क, ठीक है, डेनमार्क, कोनो डेनमार्क इसके साथ किया है एथेनॉल उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। ये खुदकुशी रोकने के लिए किसके साथ किया है? तो फेसबुक, ठीक है, फेसबुक पर वीडियो देखेगा अच्छा अच्छा तो खुदकुशी नहीं करेगा भैया। क्वेश्चन नंबर बत्तीस साथियों, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने मनरेगा मजदूरों को दो सौ तेरह रुपये प्रतिदिन के स्थान पर कितने रुपए की मजदूरी देगा अब? तो दो सौ तीस रुपये की। ठीक है साथियों, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ भाई लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि हम उतना बोलते नहीं हैं कि लाइक करो सब्सक्राइब करो, ठीक है। यदि आपको थोड़ा भी पसंद आता है तो कर दीजिएगा, ठीक है। ये छोटे आदमी को थोड़ा सा सहारा देंगे तो थोड़ा सा हम भी उठेंगे, तो अच्छी अच्छी चीज़ें आपको लिए लेकर ही आएंगे, किसी के लिए हम सहारा ही बनेंगे, ठीक है, किसी का हम कुछ लेंगे नहीं साथियों, फ्री में ही पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। आगे है, क्योंकि हमें इतना पैसा मिलता है, ठीक है, इतना मिलता है कि मेरा काम चल जाता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस जिले में व्हाइट टाइगर सफारी बनाने का निर्णय लिया है? तो प्रयागराज में। कहाँ पर? प्रयागराज में। क्या है? व्हाइट टाइगर सफारी बनाने का निर्णय लिया है तो प्रयागराज में। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में जंगल सफारी को फिर से शुरू किया है? तो कानपुर में। कहाँ पर? कानपुर में। क्या क्वेश्चन है? सबसे पहले व्हाइट टाइगर सफारी कहाँ पर बनेगा? तो प्रयागराज में। व्हाइट, ठीक है, व्हाइट प्रयागराज में, ठीक है। तो सबसे बच्चे जो है पढ़ने जाते हैं तो किताब कापी लेते हैं तो वाइट वाइट पेज रहता है ना, तो वाइट से याद करिएगा, व्हाइट टाइगर सफारी कहाँ बनेगा? तो प्रयागराज में। और ये है आपके जंगल सफारी बोलेगा, जंगल, ठीक है, तो जंगल सफारी कानपुर में। तो कान में क्या है? जंगल तो है, ये कान देख रहे हो, पूरा कान क्या है? जंगल है, ठीक है, इसमें बाल जम जाता है भैया, ठीक। क्वेश्चन नंबर 35 क्या कहता है? उत्तर प्रदेश सरकार ने शहरी इलाकों की सड़कों का प्रबंधन करने के लिए, शहरी इलाकों के सड़कों का प्रबंधन करने के लिए किस एजेंसी का गठन किया है? तो यूरीडा। क्या है? यूरीडा का किया है। यूरीडा का फुल फॉर्म क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, तो क्या होगा बताओ भैया? क्या है? Urban road infrastructure development agency, ठीक है, याद करिएगा। आगे है उत्तर प्रदेश के किस जिले में ड्रैगन फ्रूट की खेती की शुरुआत की गई है? 2023 का है, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है, तो हमीरपुर में, ठीक है। तो ड्रैगन फ्रूट कौन खाता है? कौन खाता है भैया? जो अमीर होता है तो अमीर से कह सकते हो हमीरपुर। रानीपुर टाइगर रिजर्व क्या है? रानीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो चित्रकूट में। तो रानी का चित्र, ठीक है, कितना सुंदर होता है बाबू, जानते ही होगे। तो रानीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो चित्रकूट में है, ठीक है, तिरपनवा बना है भैया। पहला ट्रैफिक पार्क उत्तर प्रदेश के किस शहर में खोला जाएगा? तो प्रयागराज में। क्या है? ट्रैफिक पार्क। क्या है? ट्रैफिक पार्क प्रयागराज में। जानते हो भैया, कुंभ मेला लगता है, ट्रैफिक जाम हो जाता है, तो प्रयागराज में। उद्देश्य क्या है? बच्चों को ट्रैफिक की समस्या जानकारी प्राप्त करना। आगे है किस वन जीव अभ्यारण्य को उत्तर प्रदेश का पांचवां टाइगर रिजर्व घोषित किया है? क्या है? उत्तर प्रदेश का पांचवां, क्या है? पांचवां टाइगर रिजर्व, ठीक है, ये पांचवां टाइगर रिजर्व है उत्तर प्रदेश का। तो कौन है? सुहेलवा टाइगर रिजर्व। कहाँ पर है सुहेलवा श्रावस्ती बलरामपुर गोंडा में स्थित है। ठीक है, सुहेलवा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? श्रावस्ती बलरामपुर गोंडा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 40, 2025 से 2029 तक मोटो जीपी भारत का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो नोएडा में किया जाएगा। कहाँ पर? नोएडा में। उड़ान कार्यक्रम क्या है? उड़ान, उड़ान कार्यक्रम की शुरुआत उत्तर प्रदेश के किस संस्थान द्वारा की गई है? तो आईआईटी कानपुर। क्या है? आईआईटी कानपुर ने किया है उड़ान कार्यक्रम। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? ड्रोन स्टार्टअप को बढ़ावा देना। आगे है अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल शिक्षक ओलंपियाड में शिल्पी अग्रवाल, क्या है नाम याद करो भैया, शिल्पी अग्रवाल, शिल्पी शीर्ष प्रदर्शन पर रही। इसका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो लखनऊ से है। कहाँ से है? लखनऊ से है शिल्पी अग्रवाल का। ठीक है, ये अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल शिक्षक ओलंपियाड हुआ था। ठीक है, याद करिएगा। क्वेश्चन नंबर 43 क्या है? किस हवाई अड्डे को उत्तर प्रदेश सरकार ने एशिया और प्रशांत ट्रांजिट हब के रूप में विकसित करने की योजना बनाई है? तो नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। कहाँ पर है? जेवर हवाई अड्डा। क्वेश्चन नंबर 44, उत्तर प्रदेश के किस शहर को सस्टेनेबल सिटीज चैलेंज में भाग लेने के लिए विश्व स्तर पर 3 शहरों को एक साथ रूप में चुना गया है? तो वाराणसी। क्या है? वाराणसी, डेट्रॉयट यूएसए और वेनिस इटली के साथ चुना गया है। अगला क्वेश्चन साथियों 45 नंबर कहता है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने किस संस्था के सहयोग से पर्यटकों की संख्या का आकलन करेगी, बताइएगा। तो All India Institute of Local Self Government के सहयोग से अगस्त 2024 से जुलाई 2025 तक। देखिए साथियों, पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल क्या है, Mahi Gk Trick, क्या है Mahi Gk Trick, उस पर जाकर ज्वाइन करिएगा, वहां पर इसका पीडीएफ आपको मिलेगा। ठीक है, तो इसके लिए एक लाइक बनता है। आगे है, भारत सरकार ने नई कैबिनेट में उत्तर प्रदेश के कितने लोगों को शामिल किया गया है? तो 11। ठीक है, भारत सरकार ने नई कैबिनेट में उत्तर प्रदेश के कितने लोग को शामिल किया है? तो 11 लोग को शामिल किया है उत्तर प्रदेश के। ठीक है, प्रधानमंत्री सहित। सर्वाधिक मंत्री उत्तर प्रदेश के थे 11, बिहार के कितने थे? तो 8। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला क्या कहता है, श्री मंद भागवत महापुराण मंदिर का निर्माण उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर किया जा रहा है? तो वृंदावन आपके मथुरा में, ठीक है, वृंदावन। आगे है राष्ट्रीय महिला आयोग को हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2024 में सर्वाधिक शिकायत किस राज्य में प्राप्त हुई है? तो उत्तर प्रदेश। तो आप जानते हैं सबसे बड़ा उत्तर प्रदेश है भैया, तो हर काम सबसे अधिक होता है लगभग, इसीलिए, ठीक है, सबसे बड़ी बात तो यही है, ठीक है, क्योंकि जनसंख्या इतना ज़्यादा है कि शिकायत भी ज़्यादा ही आएगी, कोई बात नहीं है, तो होता है। आगे है मिलिट्री मेडिसिन इंस्टीट्यूट की स्थापना भारतीय सेना, क्या है, भारतीय सेना लिखा है, के द्वारा किस जिले में की जाएगी? तो लखनऊ में। कहाँ पर? लखनऊ में। ध्यान से पढ़िएगा, मिलिट्री मेडिसिन इंस्टीट्यूट की स्थापना कहाँ पर? लखनऊ में। अगला क्वेश्चन, किसान सम्मान सम्मेलन का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस जनपद में किया गया है? तो वाराणसी में। कहाँ पर? वाराणसी में। पचासवां क्वेश्चन है, ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार तथा केंद्रीय कृषि कल्याण मंत्रालय के सहयोग से हुआ है। कब हुआ था? 18 जून 2024 को किसान डिजिटल क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया गया इसी के समय। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, पढ़ा चुके हैं वाला। आगे है एशियाई गिद्धों के लिए दुनिया का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो महाराजगंज में, ठीक है। तो महाराजगंज भैया गिद्धों का शहर महाराजगंज, ठीक है, जो महाराज होते हैं वो गिद्ध पर बैठ के घूमते हैं भैया। तो गिद्धों के लिए का है पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ पर बनाया जाएगा? तो Maharajganj. Very very most important question, एकदम वीआईपी इसको लिख लो भैया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं तेईस नंबर, किस कंपनी द्वारा भारत के सबसे स्मार्टफोन प्लांट का निर्माण ग्रेटर नोएडा में किया जाने की घोषणा की गई है? तो वीवो कंपनी द्वारा। पुराना क्वेश्चन है, ठीक है, कोई बात नहीं। किस टाइगर रिजर्व को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इको टूरिज्म हब में बदलने का फैसला किया गया है? तो रानीपुर टाइगर रिजर्व चित्रकूट। कहाँ पर है? चित्रकूट में, तो रानी का चित्र, ठीक है, तो याद हो गया। तो इस तरह से आप भैया याद कर सकते हो कुछ कुछ चीज़ें को। यह है उत्तर प्रदेश के चौथा वीडियो करंट अफेयर का था। तो 50-50 के चार video Uttar Pradesh current affair special हमने लॉन्च किया है। इस तरह से आपके उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के होते हैं 200 क्वेश्चन कंप्लीट। कितने हो गए? 200 क्वेश्चन हो गए कंप्लीट। आपको 200 में से जरूर दो एक दो तो लग ही लग ही जाएगा आपके एग्जाम में, क्योंकि भैया इतना बड़ा चैप्टर होता है। तीन देखिए करंट अफेयर क्या होता है साथियों, और पांच क्वेश्चन आता है, यदि पांच में से चार कर लेते हैं, तीन कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा आपका करंट अफेयर है, ठीक है, इतना समझ लीजिएगा। यदि पांच करंट अफेयर आता है तो पूरा में पूरा आदमी बहुत कम ही कर पाएगा, लेकिन चार भी कर लेते हैं तो बहुत अच्छा है, तीन भी कर लेते हैं तो अच्छा है, ठीक है, एक दो कर लेते हैं तो थोड़ा सा दिक्कत है भैया, ठीक है। तो कम से कम करंट अफेयर भैया तीन हो चार हो जाए तो पाँच में से तो अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो अब जो भी चीज़ें नई चीज़ें होंगी लेकर आएंगे, ठीक है। जो भी करंट अफेयर दो हज़ार अब है 2024 के करंट अफेयर जो हैं आपके राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय उनसे भी कुछ संबंधित है, उनको भी कराएंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में 10 पेपर होने वाला है साथियों। तो 10 पेपर में अगर हर पेपर में पाँच क्वेश्चन आता है तो इस तरह से 50 करंट अफेयर, 50 करंट अफेयर निकालने के लिए आपको कम से कम, कम से कम साथियों 2000 करंट अफेयर तैयार करना पड़ेगा, तब तो 50 क्वेश्चन आपका निकलेगा, ठीक है। तो ये है आपका, ये होता है करंट अफेयर। थोड़ा सा लंबा चैप्टर होता है, पूरा पढ़ना पड़ता है भैया, इसका कुछ भरोसा भी नहीं होता है, ठीक है। देखिए भैया करंट अफेयर का कोई भरोसा होता नहीं है, कहाँ से पूछ देगा, ठीक है। तो इसका कोई भरोसा होता नहीं है। ज़्यादातर फोकस करिएगा आप मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, हिंदी, ठीक है।